मानसून आते गुजराती लोग एक यूनिक डिश के पीछे इतने दीवाने हो जाते हैं कि लाइन लगाकर इस डिश को खाते हैं। लगभग पूरे गुजरात में ये यूनिक डिश बनाई जाती है। इसका नाम है नमकीन खाजा। इसके अंदर डाला जाता है एक सीक्रेट मसाला और इस डिश को बनाने का जो तरीका है ना, वो इतना यूनिक है कि आपको ये वीडियो अंत तक देखकर मजा आ जाएगा। सबसे पहले खाजा बनाने के लिए परात में लिया जाता है काफी सारा मैदा, फिर इसमें मात्रा के हिसाब से नमक को ऐड किया जाता है, फिर इसमें डाला जाता है हल्दी वाला पानी। हल्दी वाला पानी डालने के बाद इसमें मिलाया जाता है सरसों का तेल और फिर इसमें डाला जाता है पानी। अब आप देख रहे हैं कि भैया ने मैदा जो है उसको गूंदना स्टार्ट कर दिया है। इसमें येलो कलर आपको दिखाई दे रहा है, ये येलो कलर जो है हल्दी के पानी के कारण आ रहा है। मैदे को अच्छे से गूंदा जाता है ताकि खाजा जो है अच्छी क्वालिटी के बने। अब इस मैदे को पटक पटक कर जो है पूरे अच्छे से सेट किया जाता है। पाँच से दस बार अच्छे से इसको पटका जाता है ताकि ये मैदा सेट हो जाए। सेट होने के बाद में इस मैदे को जो है परात में रख दिया जाता है। इसके बाद खाजा के लिए मसाला तैयार किया जाता है। मसाला तैयार करने के लिए लिया जाता है सबसे पहले मावा। मावा एक ये मसाला है जो इसका बेस के रूप में काम करता है। फिर इसमें डाला जाता है नमक। इसके बाद इसमें डाला जाता है बहुत सारा जीरा और काली मिर्च का पाउडर और सीक्रेट मसाला और फिर पानी डालकर इस मसाले को अच्छे से मिलाया जाता है। इसके बाद गूंदे हुए मैदे को परात में अच्छे से फैला लिया जाता है और जो मसाला बनाया था उसकी लेयर मैदे के ऊपर लगाई जाती है। जब लेयर पूरी लग जाती है, इसके बाद बार बार इसी तरीके से जो है मैदे को पलटा जाता है और इसके ऊपर लेयर लगाई जाती है। लगभग 10 से 12 बार ये सेम प्रोसेस किया जाता है ताकि जो मैदा है और मसाला है दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए। मिक्स होने के बाद मसाला और मैदे की लेयर अच्छे से बन जाती है, तब उसके छोटे-छोटे टुकड़े तोड़ लिए जाते हैं और उनके लोहे बनाए जाते हैं। लोहे बनाकर अलग प्लेट के अंदर रख लिया जाता है। आप देख रहे हैं कि कितने परफेक्ट और समान आकार में लोहे तैयार किए जा रहे हैं। अब आप देख पा रहे हैं कि पूरी परात जो है गोल आकार के लोहों से भर के तैयार हो गई है। कढ़ाई में एकदम साफ तेल डाला जाता है और भट्टी को जलाया जाता है। इसके बाद खाजा के लोहों को भट्टी के पास लाया जाता है और इनमें काफी मात्रा में तेल डाला जाता है। तेल इसलिए डाला जा रहा है ताकि एक दूसरे से चिपके नहीं। फिर एक एक करके इसको पट्टी पर लाया जाता है और अपने हाथों से गोल आकार दिया जाता है। गोल आकार देने के बाद इसमें अंगुलियों की मदद से छेद किए जाते हैं। आप देख रहे हैं कि ये नौ छेद किए जा रहे हैं। ये छेद इसलिए किए जा रहे हैं ताकि जब भट्टी में खाजा को डाला जाए तो ये फूले नहीं, ये पूड़ी नहीं बन जाए, ये खाजा ही बने और अच्छे से क्रिस्पी सिकें। अब काफ़ी मात्रा में खाजा कढ़ाई में सिक्के आपको तैयार दिखाई दे रहे हैं। इनको बार बार पलटा जाता है ताकि अच्छे से सिक पाएँ। पंद्रह मिनट सिकने के बाद इनका कलर येलो हो जाता है, इसका मतलब खाजा बनकर तैयार है। अब इनको चिमटी की मदद से उठाकर इनको कढ़ाई से बाहर निकाल लिया जाता है और एक साइड में बर्तन में इनको रख दिया जाता है। अब ये खाजा बनकर तैयार हो गए हैं। अब इनको सर्व करने के लिए आगे भेज दिया जाता है। हमने जो ये वीडियो है ये इस दुकान में बनाई है जो पूरे साल खाजा बनाती है। आपको खाजा का टेस्ट ज़्यादा जानना है तो आप ये वीडियो किसी गुजराती दोस्त को भेजो और उनसे पूछो कि खाजा को खाने में कैसा टेस्ट आता है और उनसे पूरी जानकारी लें।